नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel target CivilServices में। तो आज है 20 मार्च और मध्य प्रदेश के डेली करंट अफेयर में आज हम पढ़ेंगे 20 मार्च के करंट अफेयर। तो लेक्चर ध्यान से देखिएगा। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, हमने वीकली करंट अफेयर भी किए है 1 मार्च से लेकर 8 मार्च तक और 8 मार्च से लेकर 15 मार्च तक। दो वीडियो बनाए हैं हमने, दो लेक्चर बनाए हैं वीकली करंट अफेयर के। अगर आप उस वो लेक्चर को देखना चाहते हो तो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है, आप देख सकते हो। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हमने कल जो करंट अफेयर करते हैं उसका रिवीजन कर लेते हैं, उसके बाद स्टार्ट करेंगे हम आज के करंट अफेयर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रिवीजन के साथ। हाल ही में सिस्टिक इंस्टीट्यूट को 5 वर्षों के लिए प्रतिष्ठित राष्ट्रीय मूल्यांकन एवं प्रत्यायन परिषद यानी नैक से सम्मानित किया गया है। सिस्टिक इंस्टीट्यूट ये कहाँ पर है? ये भोपाल में है। इसकी फुल फॉर्म क्या है? Sagar institute of science and technology. बात करें हम यहाँ नैक की, तो इसकी फुल फॉर्म है national assessment and accreditation council, ठीक है। और ये एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो कॉलेजेस रहते हैं उनकी रैंकिंग करती है शिक्षा के आधार पर, ठीक है। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है, याद रखिएगा। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बेंगलोर में है, बेंगलोर है कर्नाटका में, ठीक है। और अभी इसके जो डायरेक्टर है वो कौन है? एस सी शर्मा, ठीक है। और यहाँ पर एक चीज़ और याद रखिएगा, अच्छा नैक किस मिनिस्ट्री के अंडर में आती है? तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर में आती है नैक। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने धार जिले में राजा भोज की प्रतिमा का अनावरण किया। तो किस जिले में किया? धार डिस्ट्रिक्ट में किया, ठीक है। और वहीं पर 3 करोड़ सतासी लाख रुपए की लागत से निर्मित महाराजा भोज उद्यान का भी लोकार्पण किया हमारे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने। कहाँ पर? तो ये धार डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश खादी तथा ग्रामोद्योग बोर्ड द्वारा मुख्यमंत्री कौशल संवर्धन योजना के तहत टेराकोटा के शिल्पकारों को प्रशिक्षित किया जा रहा है, ठीक है। किसको? टेराकोटा के शिल्पकारों को। कौन सी योजना है? मुख्यमंत्री कौशल संवर्धन योजना। देखिए मलखंब प्रतियोगिता, इसका आयोजन कब किया गया था? तो ये 16 मार्च से लेकर 18 मार्च तक की किया गया था, ठीक है। तो इसमें राज्य स्तरीय मलखंब प्रतियोगिता 2021 में ओवरऑल चैंपियन कौन सा जिला बना? तो ये उज्जैन डिस्ट्रिक्ट बना फर्स्ट नंबर पे, सेकंड नंबर पे शाजापुर रहा और थर्ड की बात करें तो छतरपुर डिस्ट्रिक्ट रहा, ठीक है, ओवरऑल चैंपियन में। और यहाँ बात करें मलखंब प्रतियोगिता 2021 में बालिका वर्ग में शिवानी किलोरिया को चैंपियन ऑफ चैंपियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है और इनका संबंध मध्य प्रदेश के उज्जैन डिस्ट्रिक्ट से है, ठीक है, शिवानी किलोरिया को। और इसी में हम बालक वर्ग की बात करें तो प्रणीत यादव को चैंपियन ऑफ चैंपियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है और इनका संबंध है मध्य प्रदेश के भोपाल डिस्ट्रिक्ट से, ठीक है। और मलखंब प्रतियोगिता 2021 में ओवरऑल प्रथम जूनियर बालक वर्ग में प्रथम स्थान पर प्रणव कोरी, उज्जैन के खिलाड़ी है ये, इन्होंने प्रथम स्थान प्राप्त किया है, तो प्रणव कोरिक ने ये उज्जैन के प्रथम स्थान मिला इनको, और प्रणीत यादव भोपाल के इनको सेकंड नंबर मिला है, और इंद्रजीत नागर उज्जैन ये तृतीय स्थान पर रहे हैं, ठीक है। तो ये जूनियर बालक वर्ग में। और बा-, सीनियर बालक वर्ग में बात करें तो उज्जैन के चंद्रशेखर चौहान ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है और विस-, विस्नेश सुगंधी इन्होंने द्वितीय स्थान प्राप्त किया है, ठीक है। और शाजापुर के सचिन गवले ने तृतीय स्थान प्राप्त किया है सीनियर वर्ग में। और यहाँ बात करें हम जूनियर बालिका वर्ग में प्रथम स्थान पर कौन रहा है, तो जेसिका प्रजापति उज्जैन के ये प्रथम स्थान प्राप्त किया है उन्होंने, और रिद्धिमा शर्मा उज्जैन के ये इन्होंने द्वितीय स्थान प्राप्त किया है, और चंद्रीश मित्तौला शाजापुर इन्होंने तृतीय स्थान प्राप्त किया है जूनियर बालिका वर्ग में। और बात करें सीनियर बालिका वर्ग की तो उज्जैन की शिवानी किलोरिया ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है, उज्जैन की सोनू मंडालिया ने द्वितीय स्थान प्राप्त किया है, और शाजापुर की रितिका गवली तृतीय स्थान पर रही है। दोस्तों बात करें हम यहाँ मलखम्ब की, तो मलखम्ब हमारे मध्य प्रदेश का राजकीय खेल है, और इसको राजकीय खेल कब घोषित किया गया था, तो ये किया गया था 2013 में, ठीक है। और मलखम्ब एकेडमी कहाँ पर है, तो ये है उज्जैन में, ठीक है, याद रखिएगा। मलखम्ब एकेडमी कहाँ पर है, तो ये है उज्जैन में। जिम्नास्टिक एकेडमी भी उज्जैन में है, याद रखिएगा, ठीक है, जिम्नास्टिक। चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम आज के करंट अफेयर। तो उस्ताद अलाउद्दीन खां छियालीसवां संगीत समारोह का आयोजन मध्य प्रदेश के किस जिले में किया जा रहा है, तो ये मध्य प्रदेश के सतना डिस्ट्रिक्ट में किया जा रहा है। तो इसका ऑप्शन में नहीं दिया है, सतना डिस्ट्रिक्ट लिख लेना, ठीक है, सतना डिस्ट्रिक्ट में किया जाता है उस्ताद अलाउद्दीन खां संगीत समारोह का आयोजन। तो ये कौन सा आयोजन, आयोजन है, ये छियालीसवां संस्करण है, ठीक है। तो देखिए देश दुनिया में अपनी संगीत कला के दम पर पहचान बनाने वाले पद्म विभूषित विश्वविख्यात संगीत सम्राट उस्ताद अलाउद्दीन खां का छियालीसवां संगीत समारोह का आयोजन मध्य प्रदेश के सतना डिस्ट्रिक्ट में किया जा रहा है, और ये 19 मार्च से 21 मार्च तक रात्रि 8 बजे से किया जाएगा, ठीक है। और यह कार्यक्रम मेहर खेल मैदान के उस्ताद अलाउद्दीन खां मदीना भवन के पास में आयोजित किया जाएगा, और 19 मार्च को मेहर वाद्य वृंद से कार्यक्रम का शुभारंभ किया जाएगा, और समापन समारोह 21 मार्च को श्वेता वर्मा एवं ज्योति यामिनी लखनऊ द्वारा कथक युगल की प्रस्तुति दी जाएगी। अच्छा, ये संगीत समारोह किसके द्वारा ऑर्गेनाइज करवाया जा रहा है, तो ये करवाया जा रहा है उस्ताद अलाउद्दीन खान संगीत एकेडमी के द्वारा, ठीक है, और एक हमारे संस्कृति विभाग के द्वारा ये ऑर्गेनाइज करवाया जा रहा है। और हमारे संस्कृति विभाग के मंत्री कौन है, तो ये सुश्री उषा ठाकुर। और देखिए उस्ताद अलाउद्दीन खां की बात करें तो इनका जन्म अठारह सौ बासठ में बांग्लादेश में हुआ था, ठीक है, और इनकी मृत्यु हुई थी 6 दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर में। और यहाँ पर इन्होंने मैहर राजघराने की नींव रखी थी, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, मैहर राजघराने की नींव किसने रखी थी? तो उस्ताद अलाउद्दीन खान ने रखी थी। और इनको पद्म भूषण कब मिला था? तो उन्नीस सौ अंठावन में इनको पद्म भूषण मिला था, ठीक है। और बात करें साल उन्नीस सौ चौवन में संगीत नाट्य अकादमी ने अपने सबसे बड़े सम्मान संगीत नाट्य अकादमी फेलोशिप से नवाजा और ये सम्मान उत्तर प्रदेश राज्य से था, ठीक है। तो अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में कितने जिलों में जिला वक्फ कमेटियों का गठन किया गया है? तो ये किया गया है अड़तालीस जिलों में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। प्रदेश में वक्फ को के प्रबंध के लिए कमेटियों के गठन का कार्य तेजी से किया जा रहा है और प्रदेश में उनचालीस जिलों में जिला वक्फ कमेटियों का गठन कर दिया गया है। और इस प्रक्रिया के पूरा होने के कारण वक्फिया संपत्तियों की सुरक्षा होने के साथ ही वक्फ की आय में काफ़ी वृद्धि हो रही है। देखिए, मध्य प्रदेश में वक्फ रिकॉर्ड कंप्यूटराइजेशन योजना के अंतर्गत मध्य प्रदेश वक्फ रिकॉर्ड के कंप्यूटराइजेशन का काम पूर्ण हो चुका है और यह कार्य Waqf management system of India के तहत किया गया है। और इस प्रोजेक्ट में ऑनलाइन मॉड्यूल में डाटा एंट्री का कार्य भी लगभग पूर्ण किया जा चुका है। और देखिए, यहाँ पर हम बात करें कि लगभग सात हज़ार नौ सौ इक्यावन वक्फ संपत्तियों का जीपीएस एवं जीआईएस कराया जा चुका है, ठीक है। और ये किसके द्वारा कराया गया है? तो ये केंद्र सरकार के द्वारा करवाया गया है। और जीपीएस और जीआईएस दोनों मैपिंग सिस्टम है, ठीक है, तो याद रखिएगा। हाल ही में वरिष्ठ साहित्यकार श्री बटुक चतुर्वेदी जी का निधन हो गया, तो उनका संबंध मध्य प्रदेश के किस जिले से है? तो इनका संबंध है मध्य प्रदेश के विदिशा डिस्ट्रिक्ट से, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अच्छा, मुझे एक यहाँ पर क्वेश्चन बताइए कि कैलाश सत्यार्थी कहाँ से है, ठीक है। नोबेल पुरस्कार विजेता कैलाश सत्यार्थी कहाँ से है? इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। तो विदिशा डिस्ट्रिक्ट के वरिष्ठ साहित्यकार एवं प्रदेश मध्य प्रदेश लेखक संघ के संरक्षक बटुक चतुर्वेदी का निधन हो गया है, ठीक है। और बटुक चतुर्वेदी ने अपने अनेक संगीत, संगीत रूपक भी रचे हैं, जिनमें बुंदेलखंड के लोक धुनों, रेया, सेरा, पाई, गारी, स्वांग और फागो का समावेश किया गया है। अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हाल ही में मिशन ग्रामोदय के तहत ग्रामीण के विकास कार्यक्रम का आयोजन मध्य प्रदेश के किस जिले में, किस जिले में हुआ, ठीक है। तो ये हुआ धार डिस्ट्रिक्ट में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। और ये कब किया गया था? तो ये अठारह मार्च को किया गया था। एक्चुअली ये साइड स्लाइड मैंने पहले ही बना ली थी, ठीक है। तो इस कार्यक्रम में जो हमारे केंद्रीय मंत्री है नरेंद्र सिंह तोमर, इन्होंने ये वर्चुअल शामिल हुए और इसमें हितग्राहियों को सौंपे जा रहे सवा लाख आवासों की लागत पंद्रह सौ बासठ करोड़ रुपए रुपए है, ठीक है। और साथ ही ग्रामीण विकास विभाग के साढ़े दस हज़ार से अधिक सामुदायिक निर्माण कार्यों का लोकार्पण भी हुआ और इनमें छः हज़ार सामुदायिक स्वच्छता परिसर, दो हज़ार खेल मैदान और दो हज़ार शांति धाम और छः सौ चौंतीस पंचायत भवन शामिल है। और कार्यक्रम में प्रधानमंत्री आवास योजना के पाँच लाख हितग्राही को दो हज़ार करोड़ राशि की विमुक्ति की प्रक्रिया भी शुरू हुई। दोस्तों देखिए, जो हमारा मध्य प्रदेश बजट 2020-21 है, इसके प्रमुख चार स्तंभ है, उसके तहत नौ योजनाओं का संचालन किया जाएगा। तो प्रमुख चार स्तंभ कौन-कौन से हैं? भौतिक अधोसंरचना, शिक्षा एवं स्वास्थ्य, अर्थव्यवस्था एवं रोजगार, ठीक है, और चौथा है स्वावलंबन। तो ये चार प्रमुख स्तंभ है, इसके अंतर्गत नौ मिशन संचालित किए जाएंगे। तो भौतिक अधोसंरचना के अंतर्गत मिशन निर्माण, मिशन ग्रामोदय, और इसी की शुरुआत हुई है धार डिस्ट्रिक्ट से मिशन ग्रामोदय की, ठीक है, और मिशन नगरोदय। बात करें शिक्षा एवं स्वास्थ्य की तो मिशन निरामय और मिशन बोध, मिशन बोधि, दो मिशन है इससे। और बात करें अर्थव्यवस्था एवं रोजगार से तो मिशन अर्थ, मिशन दक्ष और मिशन स्वावलंबन शुरू किए जाएंगे। और बात करें सुशासन से तो ये मिशन जन गण। तो दोस्तों कल का हमारा क्वेश्चन था अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में भोपाल के किस वीर ने बहादुरी पूर्ण संघर्ष कर बलिदान दिया? तो ये दिया था फाजिल मोहम्मद खान ने। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. और अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में मध्य प्रदेश के भोपाल में गढ़ी अंबाली के जागीरदार के वंशज थे कौन? फाजिल मोहम्मद खान। और इन्हीं के साथ आदिल मोहम्मद खान ने विद्रोह का झंडा बुलंद किया और अपना बलिदान दिया था। तो यहाँ पर आंसर दोस्त मोहम्मद खान नहीं आएगा, ठीक है, बहुत से लोगों ने दोस्त मोहम्मद खान लिखा है, वो आंसर नहीं आएगा, तो याद रखिएगा। और सभी लोगों ने दोस्तों बहुत अच्छा आंसर किया था और उस जिसने भी मतलब जो जो अच्छा आंसर करता है, कुछ लोगों का मैं टेलीग्राम पे आंसर भी शेयर करता हूँ जो बहुत अच्छा आंसर करता है, तो सभी लोगों ने बहुत अच्छा आंसर किया है। और आज का हमारा क्वेश्चन है ये करंट अफेयर का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। I S S F द्वारा कायरो इजिप्ट में आयोजित वर्ल्ड कप में मध्य प्रदेश की बेटी मनीषा कीर ने कौन सा पदक जीता है? तो देखिए जीता तो इन्होंने संयुक्त रूप से है, लेकिन हमारे मध्य प्रदेश की बेटी भी इनमें शामिल है मनीषा कीर। तो आपको बताना है कि कौन सा पदक जीता है इन्होंने, ठीक है। और दोस्तों आपका एक भी करंट अफेयर का जो क्वेश्चन है वो नहीं छूटेगा, सारे क्वेश्चन मैं कराऊंगा, मेरी गारंटी है, ठीक है। कभी ज़्यादा क्वेश्चन होते हैं, कभी कम क्वेश्चन होते हैं, तो आप उसकी टेंशन मत लीजिएगा, सारे क्वेश्चन मैं कराऊंगा। तो ये हमारा Telegram Channel, इस पर डेली होते हैं क्विज, और ये हमारा Instagram Channel. दोस्तों Telegram Channel ज्वाइन करने के लिए उसकी लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, आप ज्वाइन कर सकते हो। और लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। Thank you for watching this video.